हेलो एवरीवन, मैं हूं Malwinder Kaur from nature garden. Welcome to my channel. मेरे गार्डन में बहुत बहुत स्वागत है आपका। कैसे हैं आप लोग? आज बात करेंगे हम कुछ समर की वेजिटेबल्स। फैब मंथ में कौन कौन सी वेजिटेबल्स समर की लगती हैं, तो उन्हीं की आज हम बात करेंगे। ये मेरा टॉपिक रहेगा। तो पहले मैंने कुछ जो है फैब मंथ में लगने वाले फ्लावर प्लांट्स जो परमानेंट हैं उसकी बात करी थी पहली एक वीडियो में। तो आज हम कुछ वेजिटेबल्स हैं जो फेब मंथ में लगने वाली होती हैं, उन्हीं के बारे में बात करेंगे कि फेब मंथ में आप कौन कौन सी वेजिटेबल्स लगा सकते हैं। इसके पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मैं कोई अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारी वेजिटेबल है समर में लगने वाली फेब मंथ में, वो है ब्रिंजल। ब्रिंजल को आप अपने गार्डन में ऐड करिएगा फेब मंथ में, इसके सीड लग जाते हैं। तो इसके सीड अभी आप अपने फेब मंथ में लगाइएगा तो ग्रो करिएगा, तो बहुत सही टाइम रहता है, ये फेब मंथ में ही लग जाते हैं। तो इसके सीड लगते हैं तो लंबे वाले या फिर ग्रीन वाले या फिर गोल वाले ब्रिंजल हैं तो आप अपने गार्डन में इसे लगा सकते हैं। इसके सीड फेब मंथ में ग्रो करिएगा ताकि आप अपना पूरा समर जो है ब्रिंजल की वेजिटेबल्स आप अपने यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है हमारी अरबी, अरबी के भी बल्ब होते हैं तो आप इसको भी, ये समर की ही वेजिटेबल होती है तो आप फेब मंथ में इसे भी ग्रो कर सकते हैं अपने गार्डन में। और एक बार आपने इसे ऐड कर दिया तो दोबारा अपने को लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो आप अरबी के बल्ब भी फेब मंथ में लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है आ, हमारा भिंडी या ओकरा, दोनों इसे कहते हैं। कुछ लोग जो है भिंडी भी कहते हैं और कुछ ओकरा भी कहते हैं कुछ स्टेट्स में। तो आप इसे भी ऐड करिएगा अपने गार्डन में। भिंडी के सीड भी अभी फेब मंथ में ही लगेंगे, तो इसके सीड अभी ग्रो कर सकते हैं ताकि आप अपना पूरा समर जो इसकी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। तो फ्रेश वेजिटेबल्स अगर आपने लेनी है तो इसे भी आप अपने फेब मंथ में गार्डन में ऐड करिएगा, इसके सीड भी अभी लगा लीजिएगा। तो नेक्स्ट जो हमारी सब्जी है समर में लगने वाली फेब मंथ में, वो है राम तोरी या फिर काली तोरी। तो आप इसे भी ऐड करिएगा अपने गार्डन में, इसके सीड भी अभी ग्रो हो जाएंगे। तो इसे भी लगा दीजिएगा अपने गार्डन में सीड इसके। तो बहुत इजीली ग्रो हो जाने वाली ये सीड होते हैं। तो पूरा समर आपको ये जो है काली तोरी अपने समर में सब्जी देगी। तो आप इसे भी फेब मंथ में ग्रो कर लीजिएगा, इनके सीड भी अभी ग्रो होंगे। तो नेक्स्ट जो है हमारी फेब मंथ में लगने वाली जो सब्जी है वो है करेला करेला या बिटर गार्ड बिटर गार्ड भी इसे कहते हैं क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ा सा कड़वा होता है तो बट होता बहुत गुणकारी है। आप इसके भी सीड अभी लगा सकते हैं करेले के फेब मंथ में तो पूरा समर आपको जो है इसकी सब्ज़ी मिलेगी तो आप इसे अपने गार्डन में अभी ऐड करिएगा। तो ये देसी करेला भी लग जाता है और हाइब्रिड दोनों वैरायटीज़ अगर आप अपने गार्डन में ऐड करना चाहते हैं या देसी या हाइब्रिड तो इसके सीड भी अभी फेब मंथ में ही ग्रो होंगे तो आप इस सब्ज़ी को भी ऐड करिएगा। ये समर की ही सब्ज़ी है। तो नेक्स्ट है कैप्सिकम। कैप्सिकम को भी अपने गार्डन में अभी ऐड करिएगा ताकि अपने गार्डन में येलो, रेड और ग्रीन कैप्सिकम जो है आप पा सकते हैं। तो इसके प्लांट भी अभी लगेंगे, इसके सीड अभी लगेंगे। अगर आपको पौध मिलती है या फिर सीड है तो उसी से भी ग्रो कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसकी पौध मिल जाती है छोटी सीडलिंग तो आप अभी बाज़ार से लेके अभी अपने गार्डन में ऐड करिए ताकि आपको समर में पूरा जो है, पूरा समर इसकी सब्ज़ी मिले और तीनों तरह की जो कैप्सिकम है अपने गार्डन में ऐड करिएगा फेब मंथ में तो ये पूरा समर आपको जो है वेजिटेबल इसकी मिलती रहेगी। तो नेक्स्ट है सैलेड है खीरा। खीरा के बीज भी अभी आप लगा सकते हैं, इसकी भी बेल होती है। तो अगर आप इसे लगाएँगे तो पूरा गर्मियाँ आपको, पूरा समर ये खीरे आपको घर में ही मिलेंगे। तो इसके भी सीड अभी ग्रो करिएगा, इसके सीड ही होते हैं। तो फेब मंथ में बहुत इजीली ग्रो हो जाने वाली ये बेलनुमा प्लांट है। तो घर में ही आप जो है फ्रेश खीरा आप तोड़ के खा सकते हैं। इसे फेब मंथ में ही लगाइएगा। तो नेक्स्ट जो है, ये भी सैलड ही है। तो इसे जो सैलड तर बोलते हैं, ये खीरा से लंबी होती है और इसको भी आप सीड के ज़रिए ही ग्रो कर सकते हैं अपने गार्डन में। फेब मंथ में लगने वाली ही ये भी सीड होता है। तो पूरा समर इसके भी जो है आप सैलड घर में ही पा सकते हैं, फ्रेश तर जो है लगा सकते हैं, सीड के ज़रिए बेल होती है। तो नेक्स्ट है हमारा बिटर गार्ड या घिया। घिया के सीड भी अभी लगेंगे, गोल घिया या फिर लंबे वाली घिया, इन सभी के सीड जो हैं अभी ग्रो होंगे। आप अपने गार्डन में फेब मंथ में लगाइएगा इस सब्जी को। और ये भी समर की ही सब्जी है, पूरा समर जो है इसको आप ले सकते हैं। विंटर्स के सीड हैं वो नेक्स्ट टाइम लगेंगे और ये समर वाले अभी ग्रो करिएगा। अगला जो है हमारी बीन्स होती हैं। बीन्स के जो सीड हैं अभी आप अपने गार्डन में फेब मंथ में ग्रो कर सकते हैं। बीन्स के जो एक बार अपने प्लांट लगा दिए तो दोबारा से कट करके फिर से वही ग्रो हो जाते हैं। मतलब उसकी जो रूट्स बनी रहने दीजिएगा, ऊपर से आप कट सक, कर सकते हैं। तो ये भी फेब मंथ में लगने वाले सीड हैं, समर की सब्ज़ी है। तो नेक्स्ट है यूकिनी। यूकिनी को आप अपने गार्डन में ऐड करिएगा। तो ये भी लगने वाली जो समर की है फेब मंथ में ही लगती है, ये भी सीड ही लगते हैं इसके। तो अभी आप अपने गार्डन में ऐड करिएगा, पूरा समर आपको एक प्लांट से बहुत सारी यकीनी आप ले सकते हैं अपने गार्डन में, इसे ऐड करिएगा। जो नेक्स्ट है चप्पन कद्दू। चप्पन कद्दू को भी आप अपने गार्डन में ऐड करिएगा, इसके भी सीड होते हैं। और एक प्लांट पे कई तरह आ, मतलब काफ़ी सारे चप्पन कद्दू हैं, उतर जाते हैं, लगते हैं। तो आप इसे भी फेब मंथ में सीड को लगाइएगा तो समर में लगने वाली ये भी आ, कद्दू घिया की ही वैरायटी की तरह होता है, इसे ऐड करिएगा। नेक्स्ट है हमारी स्पिनच। स्पिनच को भी आप अपने गार्डन में अभी भी लगा सकते हैं। तो गर्मियों में आपको जो है स्पिनच मिलेगी घर की फ्रेश, तो आप इसको भी अभी इसके सीड गिरा के उगा सकते हैं फेब मंथ में। समर पूरा आपको जो है स्पिनच घर में ही मिलेगी, आप इसे ऐड करिएगा। ये भी कद्दू की ही वैरायटी है, ये मिठाइयाँ जो बनती हैं हमारा वो वाला कद्दू है, इसके सीड भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। अगर नहीं लगाना चाहते तो अवॉइड कर सकते हैं, बट ये भी सीड है पेठा कद्दू के, तो आप इसे भी ऐड कर सकते हैं। इससे पेठा मिठाई मिलती है जो वो बनती है। ये नेक्स्ट है हमारा लास्ट जो मिंट। मिंट को आप अपने गार्डन में ऐड करिएगा। इसके बंचेस जो आपको बाज़ार से मिलते हैं, आप चटनी के लिए लेके आते हैं, तो उनकी पत्तियाँ को आप यूज़ करके तो जो बंचेस बच जाते हैं ब्रांचेस, तो आप उनको लगाइए। कुछ ही दिनों में वो रूट्स जो हैं उगने स्टार्ट हो जाती हैं, बननी स्टार्ट हो जाती हैं। पानी में भी ग्रो करिएगा रूट्स, अगर आपने बनवा जल्दी थोड़ी ग्रो करनी है तो पानी में ग्रो कर दीजिएगा, या फिर मिट्टी में भी ग्रो करेंगे तो इसकी रूट्स जो हैं जल्दी बनना स्टार्ट हो जाती हैं। आप मिंट को पूरा साल ही रख सकते हैं, बट अगर नहीं उगाया तो आप फेब मंथ में इसे ले सकते हैं। समर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो आप मिंट को भी ऐड करिएगा। तो आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। ये कुछ फेब मंथ की वेजिटेबल्स हैं जो मैंने समर में आपके साथ शेयर की हैं, तो ग्रो करिएगा। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you. Thanks for watching. Happy gardening. Thank.